Tail का opposite word kya hota है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Tail का मतलब होता है पूंछ और पूंछ का उल्टा हो सकता है सर, यानी कि Tail जो है बिल्कुल शरीर के पीछे का हिस्सा है, सिर जो है सबसे आगे का हिस्सा है। तो Tail का अपोजिट हो सकता है head. और इसके अलावा भी हम जैसे toss करते हैं तो उसमें भी Tail और head होता है। तो जैसे कि आप ये कह सकते हैं he chose tail and won the toss, यानी उसने Tail चूज किया और वो toss जीत गया। इसका उल्टा हम कह सकते हैं he chose head and lose the toss. इसके अलावा आप कह सकते हैं it's the tail side of the coin, यानी कि ये सिक्के का Tail वाला हिस्सा है। इसका उल्टा हम कह सकते हैं it's the head side of the coin, यानी कि ये coin का head साइड वाला हिस्सा है।
अब आप ऐसे ही किसी भी word का मतलब hindi और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।